गुड मॉर्निंग सभी लीडर्स को। और आज का जो हमारा सेशन रहने वाला है वो हमारे दो बेहतरीन प्रोडक्ट Punarnava और ALFALFA के ऊपर है कि ये दोनों प्रोडक्ट मार्केट में हमारे हर घर की जरूरत है, ठीक है जी। और हर घर की और हर इंसान की जरूरत है, हर एक पर्सन की जरूरत है, क्योंकि आज के टाइम में ऐसा खाना हमारा नहीं है जिससे हमारे बॉडी को प्रॉपर तरीके से एनर्जी मिलती हो, या हमारा जो खाना है वो बात करें तो पेस्टिसाइड वाला इतना खाना हो गया कि हमारा जो शरीर है वो डेली के डेली डैमेज होता जा रहा है। तो कहीं ना कहीं हमें इन दो प्रोडक्ट की डेली नीड है। और इनका मेन काम क्या है आज उसके बारे में डिस्कस करेंगे, किसे हमें देना है किसे नहीं देना है वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं शुरुआत करूंगा Punarnava के साथ। Punarnava अगर इसकी मैं बात करूं, एक ऐसी आयुर्वेदिक औषधि बोली जाती है जो कि अपने आप को दोबारा से जीवित करने का काम करती है। ये जो जड़ी है ये गर्मियों के टाइम में इसकी जो पत्तियां हैं वो सूख जाती हैं, फूल जो है इसके वो सूख जाते हैं, लेकिन जो इसकी जड़ है, जड़ एज it is मिट्टी के अंदर बनी रहती है। जैसे ही बारिश का मौसम होता है ये दोबारा से उग जाती है, दोबारा से बन जाती है। इसी वजह से इसका नाम Punarnava रखा गया है। और जैसा ही इसका नाम है वैसा ही इसका काम है, ठीक है जी। तो ये खुद जिस तरह से खुद को जीवित कर देती है, ये उसी तरह से ह्यूमन बॉडी के ऊपर अगर बात करें, एक प्राणी के ऊपर अगर बात करें तो ये उसको दोबारा से रिन्यू करने का काम करता है, रिफ्रेश करने का काम करता है। तो उसी के साथ हम अगर बात करें तो इसका जो मेन काम है वो सबसे पहला काम है जी लीवर के ऊपर। ये लीवर की लीवर की हेल्थ को सुधारने का काम करता है। सबसे मेन काम क्या है, किसी भी तरह का लीवर, अगर मान लो हम बात करें फैटी लीवर हो, लीवर में अगर बात करें हम किसी को पीलिया पीलिया की शिकायत हो, किसी के किसी भी तरह का हेपेटाइटिस हो, तो ये हर उस हर बीमारी को क्योर करने का काम करता है लीवर से रिलेटेड। उसी के अंदर अगर बात करें लीवर के मेनली काम क्या होते हैं, सबसे पहले हम उसको समझ लेते हैं, क्योंकि उससे ही जुड़ी हुई हमारे बॉडी के ऊपर इसके इफेक्ट रहेंगे। लीवर के अगर बात करें, लीवर से एक ऐसा एंजाइम निकलता है जो कि हमारे आंखों की रोशनी को बढ़ाने का काम करता है। अगर हमारा लीवर कमजोर होता है तो कहीं ना कहीं हमारे आंखों की रोशनी कम होती जाती है, जिसकी वजह से अगर बात करें लोगों को चश्मा लग जाता है, धुंधला दिखना शुरू हो जाता है, ठीक है जी। मोतियाबिंद तक की बिंद की शिकायत भी लीवर की लीवर में कमी के आने की वजह से होता है। उसके बाद बात करें लीवर जो है हमारा, वो हमारे बॉडी के अंदर ग्लूकोज लेवल को मेंटेन रखने का काम करता है। हमारे जो खाना हम खाते हैं उससे ये ग्लूकोज बनाने का काम करता है। तो कहीं ना कहीं अगर हम बात करें हमारे अगर लीवर हमारा प्रॉपर तरीके से काम नहीं करेगा तो जो ये ग्लूकोज या तो कम बनाएगा या एक्सेस में बनाएगा, जिससे क्या होता है कि हमारे बॉडी के अंदर जो ब्लड शुगर होता है वो अप और डाउन होता रहता है। इसी की वजह से अगर बात करें तो हमारे ब्लड का जो शुगर लेवल है वो वो हमारा या तो हाई रहता है या फिर लो रहता है, अगर ये प्रॉपर तरीके से काम नहीं करता तो। उसके बाद अगर हम बात करें नेक्स्ट जो इसका है लीवर की अगर बात करें, लीवर मेनली क्या है, स्किन के लिए भी ऐसे एंजाइम छोड़ता रहता है जिसके, जिससे क्या होता है कि स्किन यंग रहती है। अगर हमारा लीवर प्रॉपर तरीके से काम नहीं करेगा तो हमारे जो स्किन है वो डल डल सी रहेगी, आँखों के नीचे डार्क सर्कल सर्कल का हो जाना, ये सब लीवर में कमी की वजह से होते हैं जी। ठीक है जी। नींद का प्रॉपर ना आना, ये भी एक लीवर में कमी का एक अगर बात करें तो साइन है। उसके बाद बात करें हमारे लीवर से कुछ ऐसे एसिड या एंजाइम जो है वो लगातार निकलते रहते हैं जो कि हमारे जो जॉइंट्स हैं, ठीक है जी, उन जॉइंट्स के अंदर जो मूवमेंट का काम है वो करने में हेल्प करते हैं। और कई बार क्या होता है, जैसे देसी भाषा में बोला भी जाता है कि जी जॉइंट्स हैं, जॉइंट्स के किसी पार्ट में अगर बात करें तो उसका प्रॉपर वर्क काम नहीं करे तो हम बोलते हैं जी इसकी तो ग्रीस खत्म होगी, ठीक है जी। वो ग्रीस और कुछ नहीं है, वो एक फ्लूइड है जो कि लीवर से ही बनता है, और अगर वो प्रॉपर लीवर हमारा काम नहीं कर, करता तो वो फ्लूइड कहीं ना कहीं हमारे बॉडी में कम होना शुरू हो जाता है, ठीक है जी। तो लीवर से ही हमारे गठिया जो है वो रोग ठीक हो सकता है अगर बात करें, क्योंकि लीवर से अगर ये फ्लूइड प्रॉपर बनता रहेगा वो हमारे बॉडी के अंदर जाता रहेगा। और अंदरूनी अगर बात करें तो अंदरूनी जो गठिया है वो आप लीवर के जरिए ही ठीक कर सकते हैं। उसके बाद बात करें, ये सभी को पता है कि जी भूख ना लगना ये भी लीवर में कमी की की वजह से होता है, तो हमारे भूख भी बढ़ाने में मदद करता है। उसके बाद बात करें तो कॉन्स्टिपेशन से रिलेटेड अगर किसी को दिक्कत है तो वो भी कहीं ना कहीं लीवर से ही होता है जी। लीवर प्रॉपर तरीके से हमारे खाने को डाइजेस्ट ना करे, या हम अगर बात करें लीवर, हमारे लीवर की जो जठराग्नि है, जो हमारे लीवर की जो आग है, अगर वो बहुत ज्यादा मात्रा में बढ़ जाती है तो उससे क्या होता है, हमारा खाना सड़ना शुरू हो जाता है और वो सड़, सड़ा हुआ खाना हमारे इंटेस्टाइन के अंदर वो चिपकना शुरू हो जाता है, जिससे कब्ज की शिकायत तो रहनी शुरू हो जाती है। तो ये सारी बीमारियाँ एक अकेले Punarnava से हमारा सेट ठीक हो सकता है, वो भी लीवर से रिलेटेड दिक्कतें हैं सारी, ठीक है जी। तो मेन ये तो हो गया जी लीवर से रिलेटेड। अब बात करते हैं गुर्दे से रिलेटेड, किडनी से रिलेटेड, ठीक है जी। क्योंकि लीवर की, लीवर के साथ साथ जो हमारा Punarnava है वो किडनी के ऊपर भी बेनिफिट देता है। तो किडनी से रिलेटेड क्या क्या है, सबसे पहली चीज है जी गुर्दे से रिलेटेड, वो है जी गुर्दे की पथरी, ठीक है जी, किडनी स्टोन हम जिसको बोलते हैं। तो ये मेनली क्या काम करता है, जो स्टोन है, स्टोन को बारीक चूरे में पीसने का काम करता है, जो जिसको हम बोलते हैं कि जी किसी तरह का जो अपशिष्ट या फिर ये लगा लो कि कोई टुकड़ा है वो जो ठोस टुकड़ा है उसको बारीक पीसने का काम करता है। जैसे ही वो पिस जाता है उसको फिर इसका दूसरा काम जो होता है, ये हमारे बॉडी के अंदर जो एक्सेस में वाटर लेवल होता है या पानी की मात्रा अगर एक्सेस में होती है तो ये उसको पेशाब के ज़रिए, ठीक है जी, वो बाहर निकालने का काम करता है। तो जो वो पथरी के जो कण है जो इसने बारीक पीस दिए थे वो कहीं ना कहीं पेशाब के ज़रिए हमारे बॉडी से बाहर निकाल देता है, ठीक है जी। तो जैसे ही इसका मेन काम गुर्दे का हमारा जो है वो जो पेशाब को को बढ़ाना होता है, उसी तरह से अगर किसी का किसी को दिक्कत है, पेशाब रुक रुक के आता है या पेशाब आने में दिक्कत हो रही है, तो Punarnava उसको भी आ, सही करने का काम करता है। उसके बाद बात करें ये मोटापे को भी रेगुलेट करने का काम करता है। अगर रेगुलेट की मैं बात करूं, किस तरह से ये मेंटेन करता है, मोटापे को कम करता है, हमारे बॉडी से एक्सेस लेवल में जो वाटर है उसको, पानी है उसको बाहर निकालता है। और उसके साथ साथ जो भी हमारे बॉडी में जो बैड फैट है या एक्स्ट्रा कोलेस्ट्रॉल है, ये उसको पेशाब के ज़रिए बाहर निकाल देता है, ठीक है जी। उसके बाद बात करें प्रोस्टेट में इसका बहुत अच्छा रिजल्ट Punarnava का है। प्रोस्टेट क्या होता है, ये देसी भाषा में अगर हम बात करें तो इसको हम गदूद बोलते हैं जी। गदूद के अंदर भी इसके बहुत अच्छे रिजल्ट हैं, ठीक है जी। गदूद को दोबारा से नॉर्मल सिचुएशन में लेके लेके आता है। ये गदूद जो पेशाब की नली है, ठीक है, उसके बिल्कुल ठीक नीचे एक छोटा सा पार्ट होता है, ये कई बार अगर फूल जाता है और वो जो है यूरिन इन्फेक्शन की वजह से ही होता है। तो ये कहीं ना कहीं क्या है जी, फूलने की वजह से जो मेंस है, मेंस के अंदर ये ज्यादातर ये दिक्कत रहती है, तो उनको बहुत ज्यादा पेन फील होता है, तो कहीं ना कहीं ये उसके जो सोजिश है, स्वेलिंग है, उसको कम करता है। उसके बाद बात करें जो गुर्दे का मेन रोल है ब्लड को प्यूरिफाई करना, ठीक है जी। हमारे बॉडी के अंदर से जो जो पानी लगातार हम पीते हैं, ये उस पानी को साफ करता है, साथ ही साथ लीवर को भी साफ, सॉरी ब्लड को भी साफ करने का काम करता है। तो ब्लड प्यूरिफायर की तरह भी हमारा Punarnava काम करता है। उसके बाद बात करें तो हमारे ब्लड प्यूरिफिकेशन की वजह से जो हमारे बॉडी के अंदर अगर बात करें तो किसी भी तरह का पिंपल्स, ठीक है जी, कील मुहासे हमारे बॉडी पे अगर आ रहे हैं तो ये उनको भी ठीक करने का काम करेगा। कई बार क्या होता है कि लीवर में गर्मी बहुत ज्यादा बढ़ जाने की वजह से हमारे स्किन के ऊपर जो है पिंपल्स आना शुरू हो जाते हैं, जो है एक्ने बहुत ज्यादा मात्रा में होना शुरू हो जाते हैं। तो ये क्या काम करेगा, लीवर की गर्मी को शांत करेगा, जिससे क्या है कि हमारा जो बॉडी है वो।
लीवर जो है वो ठंडा लीवर की गर्मी को ठंडा करेगा और हमारे बॉडी से जो जितना भी ये गंदगी है उसको ब्लड से साफ कर देता है। उसके बाद बात करें तो इससे अलग अगर मैं बात करूं जितने भी रेस्पिरेटरी रिलेटेड प्रॉब्लम है उसके अंदर इसका काम है, क्योंकि Punarnava को आयुर्वेद में पित्त, वात और कफ का कंप्लीट बैलेंस बताया गया है, ठीक है जी। और ये मेन काम क्या करता है, हमारे बॉडी के जितने भी ऑर्गन्स हैं उसको रिफ्रेश करने का काम करता है, उनको डिटॉक्सिफाई करने का काम करता है। जो हमारे ऑर्गन्स के ऊपर अगर किसी भी तरह का टॉक्सिन जम गया है तो ये क्या काम करेगा, ये उसको डिटॉक्सिफाई करके उसको साफ करके हमारे बॉडी से बाहर निकाल देता है और हमारे जो ऑर्गन है वो दोबारा से काम करने लायक बना देता है, उनको दोबारा से रेनोवेट कर देता है, ठीक है जी। और इसी श्रेणी में एक आता है जी हमारा, अगर किसी को पाइल्स से रिलेटेड कोई इशू है, चाहे वो खूनी है या सूखी है, तो ये उसके ऊपर भी बहुत अच्छे रिजल्ट देगा, क्योंकि ये मेनली क्या काम करता है, हमारे लीवर को सेट करके हमारे जो स्टमक है, स्टमक में से कॉन्स्टिपेशन रिलेटेड इशू को रिलीज करता है, जिसकी वजह से पाइल्स का अगर किसी को इशू है तो वो उसमें भी ये बहुत मदद करेगा। और इसका मेन काम क्या है, ये हमारा जो लीवर है वो हमारे खाने को तकरीबन सात तरह के प्रोसेस से लेके सात अग्नि से निकाल के हमारे बॉडी के एक एक कण तक पहुंचाता है। तो लास्ट जो उसका कण होता है, लास्ट जो उसकी धातु होती है वो शुक्र धातु होती है, ठीक है जी। तो शुक्र धातु का मतलब है जी शुक्राणु। हमारे खाने से प्रॉपर अगर ये शुक्र धातु तक का प्रोसेस हो रहा है, यानी कि शुक्र अग्नि तक जा रहा है, तभी हमारे बॉडी में जो स्पर्म काउंट है वो बनना शुरू होते हैं। अगर हमारा लीवर सेट नहीं है, लीवर हमारा प्रॉपर काम नहीं कर रहा, तो इस धातु में बहुत कमी आती है। तो कहीं ना कहीं Punarnava अगर कोई पर्सन इंटेक कर रहा है तो उसका लीवर प्रॉपर तरीके से काम करेगा, वर्किंग करेगा और शुक्राणु बनाने में उसके बॉडी में मदद करेगा, ठीक है जी। इसको लेने का तरीका वही है, खाना खाने के बाद इसको आधे घंटे के बाद गर्म पानी के साथ आपने एक टैबलेट लेनी है। सुबह शाम आप ले सकते हो अगर किसी को ज्यादा दिक्कत है। किसे नहीं देना है, मेन हमें जो है अगर किसी का पहले ही हाई ब्लड प्रेशर रहता हो, ठीक है जी, तो हाई ब्लड प्रेशर वाले पेशेंट को हमने देने से बचना है, उसे देने से अवॉइड करना है, ठीक है जी। क्योंकि इसका जो मेन काम होता है ये हमारे बॉडी में जो ब्लड प्रेशर लेवल को मेंटेन करने का काम करता है। साथ ही ये जो हमारे बॉडी से डिटॉक्सिफिकेशन का काम करता है तो उस दौरान हमारा जो ब्लड का प्रेशर है वो थोड़ा हाई हो जाता है। तो अगर पहले ही कोई कोई पेशेंट हाई ब्लड प्रेशर का है तो आपने उसे रिकमेंड नहीं करना है। साथ ही अगर बात करूँ तो कोई प्रेग्नेंट लेडी है, उसे भी हमें रिकमेंड नहीं करना है। ठीक है जी, क्योंकि ज़्यादातर केसेस में प्रेग्नेंट लेडीज़ के अंदर अगर बात करें तो ब्लड प्रेशर कई बार हाई हो जाता है तो ऐसे में अगर हम Punarnava उसको देते हैं तो वो भी उसके लिए सही नहीं है और प्रेग्नेंट, प्रेगनेंसी के दौरान किसी भी तरह की आयुर्वेदिक मेडिसिन प्रेफर भी नहीं की जाती है। ठीक है जी, तो ये था हमारा सर Punarnava. उसके बाद मैं बात करता हूँ जो हमारा नेक्स्ट प्रोडक्ट है ALFALFA. ALFALFA की बात करें, ALFALFA को देसी भाषा में अगर मैं बात करूँ तो रिजका बोला जाता है जी। ठीक है, रिजका ये एक तरह की घास है और इस घास को आयुर्वेद की दुनिया में एक अमृत तुल्य बोला गया है। ठीक है जी, क्योंकि इसके अंदर अगर बात करें तो जिस जमीन में ये उगती है उस जमीन के अंदर नाइट्रोजन की मात्रा बहुत एक्सेस में रहती है। और साथ ही अगर इसके इस पौधे के बारे में मैं आपको बताऊं, इस ये पौधा जमीन से दो तीन फुट ही आपको ऊंचा मिलेगा, लेकिन अगर इसके जड़ों की बात करें, इसकी जड़ें जमीन के अंदर बहुत गहरी होती हैं, तकरीबन तीस चालीस फुट तक इसकी जड़ें जो जमीन के अंदर चली जाती हैं, जिसकी वजह से क्या है कि जमीन के अंदर से जितने भी विटामिन मिनरल्स हैं ये अपने अंदर अब्जॉर्ब कर लेता है। उसमें आप बात करें तो calcium, potassium, magnesium, iron, vitamin, हर तरह के मिनरल्स को ये अब्जॉर्ब कर लेता है, जिसकी वजह से क्या हम कह सकते हैं कि ये हमारे मल्टीविटामिन ALFALFA हमारा मल्टीविटामिन टैबलेट है। ठीक है जी, ये सारे न्यूट्रिएंट हमें हमारे बॉडी को प्रोवाइड करवाता है। अब मेन बात करते हैं जी, इससे हमें क्या क्या बेनिफिट रहने वाला है। ALFALFA के अंदर विटामिन सी को का इसको सोर्स बोला जाता है, जिसकी वजह से अगर हम बात करें तो विटामिन सी से रिलेटेड जितने भी इशू हैं, जो हमारे बॉडी के अंदर विटामिन सी से रिलेटेड जितने भी इशू हैं, ये उनको रिकवर करने का काम करेगा और मेनली यूरिन इन्फेक्शन के अंदर बहुत ही हेल्पफुल रहेगा ये। उसके बाद बात करें इसके अंदर विटामिन के एक्सेस में प्रोवाइड होता है हमारे बॉडी को, जिसकी वजह से अगर हम बात करें हमारे ब्लड को ये गाढ़ा करने का काम करता है। जिन पेशेंट का खून पतला हो या जो अगर बात करें जैसे शुगर पेशेंट है उनका घाव जल्दी नहीं भरता है, या अगर उनको चोट लग जाती है तो उनका खून बहने से नहीं रुकता है, तो ये उस केस में क्या करेगा, ब्लड के अंदर थ्रोम्बोसिस जो है वो बनाना शुरू कर देगा, रक्त के थक्के बनाना शुरू कर देगा।
उसके बाद बात करें इसके अंदर विटामिन बी वन और बी सिक्स है, जो कि बालों के लिए बहुत ही हेल्दी माना गया है। बालों को नेचुरल ग्रोथ देने का काम करता है और उनकी शाइनिंग को बरकरार रखता है। उसके बाद बात करें इसके अंदर विटामिन ए, ई, सी और जो जिंक, उससे ये क्या काम करता है, ये स्टोन की रिकवरी का काम करता है। ये चारों मिनरल, विटामिन मिनरल्स के साथ मिलके ये स्टोन को रिकवर करने का काम करता है, उसको बॉडी से बाहर निकालने का काम करता है। यूरिक एसिड को कंट्रोल करके ये गठिए से राहत दिलाने में मदद करेगा। उसके बाद बात करें Alfalfa के अंदर फाइबर की मात्रा बहुत अच्छी है, जिसकी वजह से क्या होगा कि ये हमारे बॉडी को फाइबर प्रोवाइड करवाएगा, जिससे क्या है कि भूख जल्दी नहीं लगेगी और हमारे बॉडी में जो एक्स्ट्रा फैट होगा, हमारा बॉडी वो एक्स्ट्रा फैट वहाँ से अब्जॉर्ब करके हमारे बॉडी को एनर्जी देगा। साथ ही साथ जो एक्स्ट्रा फैट यूज होगा हमारे बॉडी से, तो हमारा जो वजन है वो भी धीरे धीरे कम होगा। उसके बाद बात करें Alfalfa की में जो जो है वो पुरुषों में टेस्टोस्टेरोन को बूस्ट करने का काम करता है। इसके अंदर स्टीरोल पाया जाता है जो कि टेस्टोस्टेरोन को बूस्ट करने का काम करता है। उसके बाद बात करें फुलवैरी में बहुत अच्छे आपको इसके रिजल्ट मिल सकते हैं। अगर कोई, कोई फुलवैरी का पेशेंट है तो आप उसको जरूर रिकमेंड करें। जो मेंस्ट्रुएशन साइकिल के टाइम में जो पेन होता है ये उससे रिलीफ करने का काम करेगा, दर्द कम करने का काम करेगा। रेस्पिरेटरी रिलेटेड इशू है किसी को अगर, इवन अगर आप बात करें अस्थमा है, दमा है, तो उससे उसमें भी ये बहुत अच्छे रिजल्ट देगा। उसमें भी इसके अंदर बात करें Alfalfa के अंदर क्लोरोफिल बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है, जिसकी वजह से ये अस्थमा और दमे के ऊपर काफी अच्छा रिजल्ट देता है। उसके बाद इसमें अगर मैं बात करूं, ये मैं इसका मेन काम क्या है, ये हमारे बॉडी के अंदर जो हमारी नसें हैं जो हार्ड हो गई हैं, या अगर बात करें जिसके अंदर कोलेस्ट्रॉल जम गया है, तो ये उसको नरम करने का काम करेगा, उसको सॉफ्ट करने का काम करेगा, जिससे क्या हमारा ब्लड प्रेशर जो है वो कंट्रोल में रहता है और वो स्मूथली चलता है। इसके इससे अलग अगर मैं बात करूं, ये साइनस के अंदर भी इसके काफी अच्छे रिजल्ट देखे गए हैं। साइनस क्या होता है जी, हमारी नाक की हड्डी का बढ़ जाना होता है। कई बार क्या होता है कि किसी को नजले की दिक्कत रहती है तो उसकी वजह से उसके नाक के अंदर जो है मांस का टुकड़ा बढ़ना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से क्या है कि उसको साइनस की, की का इशू होना शुरू हो जाता है। तो ये मेनली क्या काम करेगा, ये साइनस को बढ़ने से रोकेगा। तो ये सब हमारे Alfalfa की प्रॉपर्टी है, ये Alfalfa से हमें ये बेनिफिट मिलने वाले हैं। अब मेन क्या है कि हमें ये किस किस को नहीं देना है।
अगर कोई पेशेंट ऑलरेडी खून पतला करने वाली दवाई ले रहा हो तो हमें ये उसको देने से अवॉइड करना है, उसको हमें ये प्रेफर नहीं करना है, क्योंकि इसका जो मेन काम है विटामिन के की वजह से ये क्या है, खून के थक्के बनाने का काम करता है, खून को गाढ़ा करने का काम करेगा थोड़ा। तो ऐसे में अगर कोई पेशेंट ऑलरेडी खून पतला करने वाली गोली ले रहा है तो वो उसके लिए दिक्कत क्रिएट करेगी। उसके साथ ही साथ अगर मैं बात करूं, वैसे इसका कोई साइड इफेक्ट उसको नहीं आएगा, लेकिन जो वो उसके नसों से जो कोलेस्ट्रॉल है वो जल्दी जल्दी कवर नहीं कर पाएगा वो, ठीक है जी। उसके बाद बात करें, हमें प्रेग्नेंट लेडी को ये नहीं देना है, और साथ ही अगर किसी को दाद या खुजली अगर किसी को रहती है तो ऐसे पेशेंट को भी आपने नहीं देना है। ऐसे केसेस में ये उसकी दाद खुजली को और ज्यादा बढ़ा सकता है, तो आपने कोशिश करनी है कि ऐसे पेशेंट को भी आपने नहीं देना है, ठीक है जी। तो आज के लिए मेरी तरफ से इतना ही था।